हाय ऑल, लास्ट सेशन में हमने देखा और ऑपरेटर के साथ वेयर क्लॉज कैसे हम डिफाइन कर पा रहे हैं। आज हम देखेंगे NOT operator के साथ वेयर क्लॉज कैसे हम डिफाइन कर पाते हैं। चलिए देखते हैं आगे इस वीडियो में। तो चलिए अब जानते हैं SQL NOT operator क्या होता है। जब हम NOT operator लगाते हैं तो हमको रिवर्स रिजल्ट मिलता है, मतलब कि ट्रू कंडीशन होने के बाद भी हमें रिवर्स रिजल्ट मिलता है, उस ट्रू कंडीशन का कोई भी रिजल्ट हमें देखने को नहीं मिलता है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप यहाँ कंट्री कॉलम में देखें तो इंडिया करके कुछ इंसर्टेड है रिकॉर्ड्स। तो आप अगर यहाँ पे लगाएंगे country is equal to India condition और कंडीशन से पहले NOT operator लगा देंगे तो आप जब रिजल्ट को रिट्रीव करेंगे तो आप देख सकते हैं country is equal to India जो कि हमारा ट्रू कंडीशन है उसका कोई भी रिजल्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा। मतलब कि आपके ट्रू कंडीशन का आपको रिवर्स रिजल्ट मिलता है जब आप NOT operator का इस्तेमाल करते हैं। तो चलिए देखते हैं एग्जाम्पल कैसे हम NOT operator इस्तेमाल करके हमको क्या रिजल्ट मिलता है। रिजल्ट देखने से पहले हम सिंटैक्स देख लेते हैं। NOT operator use करके हमारा सिंटैक्स क्या होता है। तो हमारा होता है select, कॉलम्स का नेम ले लेंगे, फ्रॉम टेबल का नेम जो है वो हम डाल देंगे, फिर वेयर क्लॉज यूज करेंगे, फिर NOT operator यहाँ पे यूज करेंगे, उसके बाद हम कंडीशन यूज करेंगे। एंड और और ऑपरेटर में हम पहले कंडीशन देते थे फिर जाके और या फिर एंड ऑपरेटर को डिफाइन कर रहे थे, लेकिन NOT में पहले NOT operator को डिफाइन किया जाता है फिर कंडीशंस को। सो फॉर एग्जाम्पल हमारे पास यहाँ पे टेबल है दैट इज एम्प्लॉय टेबल और उसमें कुछ कॉलम्स है आप जैसे देख सकते हैं। तो हम कंडीशन देंगे कि हमें कंट्री जो है जर्मनी उसका कोई भी इंफॉर्मेशन हमें नहीं चाहिए। तो हम लिखेंगे अपना कमांड select स्टार, मतलब कि सारे कॉलम्स को select करेंगे from employ table, where condition यहाँ पे हम दे रहे हैं वेयर क्लॉज, फिर उसके बाद हम लिखेंगे NOT operator, यहाँ पे पहले NOT operator use होगा फिर हमारा कंडीशन दिया जाएगा that is country is equal to Germany. So हमको कोई भी जर्मनी कंट्री का इंफॉर्मेशन नहीं चाहिए। तो आप अगर रिजल्ट में जाके देखें तो यहाँ पे कोई भी जर्मनी करके इंफॉर्मेशन हमको नहीं दिख रहा है, जर्मनी कंट्री का कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं दिख रहा है। इंडिया है, जापान है, यूके है, लेकिन जर्मनी करके कोई भी कंट्री नहीं दिख रहा है। लेकिन अ-, अगर ओरिजिनल टेबल में देखें तो जर्मनी करके इंफॉर्मेशन आपको दिख रहा है, लेकिन रिजल्ट टेबल में आपको जर्मनी कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं दिख रहा है।
तो आप अगर देखें आपके पास एम्प्लॉय टेबल है और उसमें कुछ रिकॉर्ड्स इंसर्टेड हैं, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सिटी में हमारे पास है Berlin, Tokyo, London, Pune and Delhi. तो हम क्या करेंगे, पुणे के कुछ इंफॉर्मेशन हमें नहीं चाहिए, तो हम क्या करेंगे, अब NOT operator यूज करेंगे। तो हम लिख देंगे select. तो अब हम कुछ कॉलम्स को ले लेते हैं, दैट इज एम्प्लॉय आईडी, और फिर एम्प्लॉय नेम select कर लेते हैं, और आ, हमारा सिटी रहेगा एक कॉलम और कंट्री रहेगा एक कॉलम। तो इतने सारे कॉलम्स को हमने select किया। यहाँ पे हम लिखेंगे from, that is from table का नेम है हमारा एम्प्लॉय, तो ये सारे कॉलम्स एम्प्लॉय टेबल के हैं। From employee table where clause यहाँ पे यूज कर लेते हैं, और वेयर क्लॉज यूज करेंगे तो हम लिखेंगे यहाँ पे NOT देंगे हमारा ऑपरेटर का नेम, फिर सिटी जो है इज इक्वल टू पुणे। तो ये पुणे जो है वो ट्रू कंडीशन है कि पुणे जो है वो एग्जिस्ट करता है हमारे टेबल में, लेकिन हमको रिजल्ट नहीं मिलेगा कुछ भी पुणे का, क्योंकि आप देख सकते हैं हमको कोई भी रिजल्ट पुणे का नहीं मिला। जैसे कि आपने NOT operator use किया था, NOT operator जब यूज करते हैं तो आपके ट्रू कंडीशन का आपको रिवर्स रिजल्ट मिलता है।